इस वीडियो में आपको कक्षा बारहवीं हिंदी विषय का पूरा हल पेपर देखने को मिलेगा। यदि आपको और भी सब्जेक्ट के सोल्ड क्वेश्चन पेपर की वीडियो देखनी है तो मेरे YouTube channel M S education TV के ऊपर जाके देख सकते हैं। यदि आपको पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो डायरेक्ट गूगल के ऊपर टाइप कर सकते हैं W W W dot M S education T V dot com. सबसे पहले देखिए यहाँ पे खंड ए, बहुविकल्पीय प्रश्न। पहला प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित अपठित गद्यांश को पढ़कर इस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो यहाँ पे आपको जो है गद्यांश देखने को मिलेगा, इस गद्यांश को आपको बिल्कुल ध्यान से पढ़ना है। इससे रिलेटेड नीचे क्वेश्चन पूछे गए उनके आंसर आपको देने हैं। तो इसमें टोटल आपको एक एक नंबर के पांच क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। पहला प्रश्न है क, किसके बिना मनुष्य कुछ मिनट ही जीवित रह सकता है? वायु के बिना। तीसरा ऑप्शन सही है। प्रश्न ख, जल की उपयोगिता कहाँ कहाँ होती है? गृह कार्य में, खेतीबाड़ी में, उद्योग धंधों में। तो सभी में होती है, उपरोक्त सभी। चौथा ऑप्शन राइट है। प्रश्न ग, यहाँ अपव्यय का क्या अर्थ है? तो इसका मतलब होता है आवश्यकता से अधिक खर्च करना। तीसरा ऑप्शन सही है। प्रश्न घ, जल की उपयोगिता के लिए क्या करें? तो क्या करना चाहिए हमें? दुरुपयोग रोकें, यानी कि बिना बात उसको जो है वेस्ट नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट है, जल अपने आप में एक पोषक तत्व है। तो ये क्या है? एक सत्य बात है, ट्रू। पहला ऑप्शन सही। प्रश्न दो, निम्नलिखित अपठित काव्यांश को पढ़कर इस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो यहाँ पे काव्यांश दिया गया, इसको बिल्कुल ध्यान से पढ़ना है। इससे रिलेटेड नीचे प्रश्न पूछे गए हैं, एक एक नंबर के पांच, उनके आंसर आपको देने हैं। प्रश्न क, विपत्ति में क्या करना चाहिए? तो हमें जो है धैर्य से जो है काम लेना चाहिए, उनकी धैर्य धारण करना चाहिए। पहला ऑप्शन सही। नेक्स्ट है प्रश्न ख, वाक चातुर्य की कहाँ आवश्यकता होती है? तो सभा में। तीसरा विकल्प सही। प्रश्न ग, शीश की शोभा किस में है? तो इसका राइट आंसर है गुरु के चरणों में झुकने में। तीसरा विकल्प सही। प्रश्न ग, हृदय की शोभा किस में है? स्वच्छ वृत्ति में। दूसरा विकल्प सही। प्रश्न अड़े, दान देना किसकी शोभा है? तो दान देना जो है हाथ की शोभा है, यानी कि हस्त की। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए अथवा में अपने पास एक और जो है यहाँ पे काव्यांश दिया गया है, इसको पढ़ के आपको जो है नीचे आंसर आपको देने हैं। तो इस काव्यांश से संबंधित देखिए सबसे पहला प्रश्न है, किसको जागृत किया गया है? यानी कि यहाँ पे जो है किसको जागृत किया है? भारतवासियों को। तीसरा विकल्प इसमें सही होगा। नेक्स्ट है प्रश्न खैर, सिंधु नद तीरवासी किसे कहा गया है? तो इसका राइट आंसर है भारतीयों को। पहला विकल्प सही। चतुरंग चमू का अर्थ है, तो इसका अर्थ क्या होता है? चतुरंगिनी सेना। तीसरा विकल्प सही।
प्रश्न गए, सैंधव तुरंगों का अर्थ है। देखिए तुरंग का मतलब क्या था? घोड़ा। तो इसमें घोड़ा जो है तीसरे विकल्प में दिया गया है, सिंधु देश के घोड़े, तीसरा विकल्प सही। नेक्स्ट है, सियार किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? तो ये विदेशी आक्रमणकारी के लिए, दूसरा विकल्प सही। प्रश्न तीन, काव्यखंड पर आधारित निम्नलिखित बहुविकल्पीय प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो इसमें एक एक नंबर के जो है पांच प्रश्न पूछे गए हैं। पहला प्रश्न है, थक थका पंथी क्या सोचकर जल्दी जल्दी चलता है? कि मंजिल दूर नहीं है, दूसरा विकल्प सही। प्रश्न ख, पतंग कविता में लाल सवेरा को क, को कैसा कहा गया है? खरगोश की आंखों जैसा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? खरगोश की आंखों जैसा। प्रश्न गए, पर्दे की कीमती चीज क्या है? वक्त, फोर्थ ऑप्शन राइट होगा। उषा का जादू किससे टूटने की बात की गई है? सूर्योदय से, तीसरा विकल्प सही है। प्रश्न अड़ है, बादल राग कविता में आतंक अंक पर कौन कांप रहे हैं? धनी लोग, यानी कि तीसरा विकल्प सही होगा, सॉरी तीसरा विकल्प सही है। प्रश्न चार, गदखंड पर आधारित निम्नलिखित बहुविकल्पीय प्रश्नों के आपको उत्तर देने हैं। एक नंबर के पांच प्रश्न यहाँ पे पूछे गए हैं। पहला प्रश्न है क, लक्ष्मण भक्तिन का विवाह किस गांव में हुआ? तो इसका राइट आंसर है हंडिया में, दूसरा विकल्प सही। प्रश्न ख, बाजार दर्शन पाठ में फिजूल सामान को फिजूल समझने वाले लोगों को क्या जो है क्या कहा है? तो क्या कहा है उनको? संयमी, दूसरा ऑप्शन सही। नेक्स्ट है, काले मेघा पानी दे पाठ में लेखक ले, जो है पाठ के लेखक में बचपन में बचपन से ही कैसे संस्कार थे? आर्य समाजी, तीसरा ऑप्शन सही। नेक्स्ट, पहलवान की ढोलक पाठ में परिस्थिति को ताड़ने की एक विशेष बुद्धि किसमें जो है बताई गई है? कुत्तों में, पहला ऑप्शन सही। नेक्स्ट, पुराने कवि किसके पेड़ में दो लाओं को लगा देना चाहते थे? बकुल के, फोर्थ ऑप्शन सही। प्रश्न पांच, वितान भाग दो पर आधारित निम्नलिखित बहुविकल्पीय प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक एक नंबर के पांच प्रश्न पूछे गए हैं। यशोधर खुश होते हुए झेपे और झेपते हुए खुश हुए, यह अदा उन्होंने किससे सीखी? किस अदा से? दूसरा ऑप्शन सही। नेक्स्ट है, यशोधर बाबू दफ्तर से लौटते हुए रोज कौन से मंदिर जाते? बिड़ला मंदिर, फोर्थ ऑप्शन राइट। नेक्स्ट है, जूझ पाठ में लेखक दत्ताजी राव देसाई के घर किसके साथ गया? माँ के साथ, पहला ऑप्शन सही। नेक्स्ट है, जूझ पाठ में मंत्री नामक मास्टर क्या क्या विषय पढ़ाते थे? वो गणित पढ़ाते थे, फोर्थ ऑप्शन सही। नेक्स्ट है, अतीत में दबे पाव पाठ में बौद्ध स्तूप कितने फुट ऊंचे चबूतरे पे बना है? तो इसका राइट आंसर है पच्चीस फुट, तीसरा ऑप्शन सही। नेक्स्ट है प्रश्न छह, अभिव्यक्ति और माध्यम के आधार पर जो है निम्नलिखित प्रश्न पूछे गए हैं। तो इसमें एक एक नंबर के जो यहाँ पे आपको पांच प्रश्न देखने को मिलेंगे। पहला प्रश्न देखिए इसमें, भारत में गोवा में सबसे पुराना छापाखाना कब खोला गया? पंद्रह सौ छप्पन में। तो इसमें जो सेकंड ऑप्शन है ये अपना राइट होगा।
नेक्स्ट है, भारत की पहली साइट कौन सी है? तो इसका राइट आंसर है रिडिफ। तहलका नहीं आएगा, इसका राइट आंसर क्या जाएगा? रिडिफ। नेक्स्ट है, किसी समाचार संगठन के लिए एक निश्चित मानदेय पर काम करने वाले पत्र को, पत्रकार को क्या कहते हैं? अंशकालिक। तो इसमें सेकंड ऑप्शन राइट होगा, पूर्णकालिक नहीं आएगा। गए छह ककारों में क्या आता है? तो क्या, कब, कौन, कहाँ, क्यों, कैसे। तो टोटल कितने हो गए? छह। तो इसमें जो राइट आंसर क्या हो जाएगा अपना उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है, रेडियो नाटक किस प्रकार का माध्यम है? तो रेडियो से हम क्या करते हैं? सुनते हैं। तो ये क्या हो जाएगा अपना यहाँ पे? सर्वे, केवल जो है सुनते हैं इससे। प्रश्न सात, व्याकरण पर आधारित निम्नलिखित जो है बहुविकल्पीय प्रश्नों के उत्तर आपको देने के एक नंबर के पांच प्रश्न है। पहला प्रश्न क्या है? दुह प्लस तर, तो इसका क्या बनेगा? दुस्तर। जो ये से आएगा आपका सड़क वाला जो आधा से आएगा, ये वाला आधा से। नेक्स्ट देखिए, नीलकंठ में समास है, तो नीलकंठ में कौन सा समास है? बहुव्रीहि समास। आपको कमेंट सेक्शन में बताना है चौराहा में कौन सा समास होता है, इसका विग्रह करके जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं चौराहा में कुछ कौन सा समास है, विग्रह करके। वाक्य शुद्ध है, तो इनमें से कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो देखिए इसमें सबसे पहला गलत हो गया, कृपया करके शांत रहिए, तो करके नहीं आएगा। दूसरा है कृपया, ये वो वाला कृपया जिसमें एहसान करते हैं, तो ये कोई एहसान वाला नहीं है। ये कृपया आधा पे ये होता ही नहीं है, तो अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? फोर्थ ऑप्शन, यानी कि रिक्वेस्ट करना, तो ये राइट आंसर क्या होगा अपना? फोर्थ ऑप्शन, कृपया करके शांत रहिए। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, वाक्य शुद्ध है, तो पहला है यह रचना उद्देश्यपूर्ण है, यह रचना स्वदेश्य है, यह रचना स्वदेश्यपूर्ण है और यह रचना उद्देश्य सहित है। तो इसमें जो राइट आंसर क्या हो जाएगा अपना? सेकंड ऑप्शन, यानी कि यह रचना स्वदेश्य है, अकेला स्वदेश्य नहीं आएगा, उद्देश्यपूर्ण, स्वदेश्यपूर्ण या स्वदेश्य उद्देश्य रही सहित, सहित भी अपना जो है सही है अपना। तो इसमें जो गलत कौन सा हो जाएगा अपना? Second option. आशीर्वाद का संधि विच्छेद करना है, तो आशीर्वाद का संधि विच्छेद बनेगा आशीष प्लस वाद, पहला ऑप्शन सही। नेक्स्ट है प्रश्न आठ, नैतिक शिक्षा के आधार पर बहुविकल्पीय प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक एक नंबर के पांच प्रश्न पूछे गए हैं। पहला प्रश्न है क्या है, मानव कल्याण हेतु शुभ चिंतन करने वालों को वेदों में क्या कहा गया है? ऋषि। इसमें पहला जो ऑप्शन है ये क्या होगा अपना? राइट। नेक्स्ट है प्रश्न ख, सन 1965 के युद्ध में पाकिस्तान ने पैटन टैंक किस देश के लिए, किस देश से लिए? तो ये लिए थी अमेरिका से, तीसरा ऑप्शन सही। नेक्स्ट है दुर्गा भाभी का जन्म कहाँ पे हुआ था? तो ये हुआ था इलाहाबाद में, सेकंड ऑप्शन सही। सन 1850 में मदन लाल ढींगरा का परिवार साहिवाल छोड़कर कहाँ बस गया था? अमृतसर में, तीसरा ऑप्शन सही। नेक्स्ट है करतार सिंह सराभा को मृत्युदंड सुनाने वाले जज को उन्होंने क्या कहा? आपका धन्यवाद, उन्होंने जो उनको thanks बोला था।
नेक्स्ट यहाँ पे देखिए खंड ब, इसमें देखिए आपको वर्णात्मक जो है प्रश्न पूछे गए हैं। तो इसमें देखिए प्रश्न नौ, निम्नलिखित पद्यांश की सह प्रसंग व्याख्या आपको करनी है, पाँच नंबर का ये। ये जो लेंथी क्वेश्चन है ये मैं आपको अलग से वीडियो में प्रोवाइड करवा दूंगा। ये प्रश्न जो है प्रसंग दिया गया है, अलग से आपको वीडियो मिलेगी इसी के अथवा में यहाँ पे एक और जो है पद्यांश दिया गया है, इसका भी आपको सह प्रसंग व्याख्या करनी है। सॉरी, इसमें आपको जो नीचे प्रश्न पूछेंगे इनके आंसर आपको देने हैं। प्रश्न दस में जो है गद्यांश की सह प्रसंग व्याख्या आपको करनी है, ये भी आपका पाँच नंबर का रहेगा। इसी के अथवा में देखिए यहाँ पे गद्य गद्यांश दिया गया है, इसमें जो प्रश्न पूछे गए हैं उनके आंसर आपको देने हैं। तो अलग से वीडियो में मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा इनके कंप्लीट सॉल्यूशन जितने भी हैं ये, थोड़ा सा वेट कीजिए। ग्यारह का देखिए अभिव्यक्ति और माध्यम के आधार पर निम्नलिखित प्रश्न के उत्तर दीजिए एक सौ पचास शब्दों में, पाँच नंबर का है ये। प्रश्न है कहानी के नाट्य रूपांतरण में किस प्रकार की मुख्य समस्या का सामना करना पड़ता है, और इसी के अथवा में है कि रेडियो नाटक की विशेषताओं पर प्रकाश डालिए। नेक्स्ट प्रश्न बारह, काव्यखंड पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तीन नंबर का देखिए पहला प्रश्न तीन नंबर का है, पतंग कविता का मूल भाव स्पष्ट कीजिए, तीन नंबर। कैमरे में बंद अपाहिज करुणा के मुखेटे में छिपी क्रूरता की कविता है, ये आपका दो नंबर का है। प्रश्न तेरह, गदखंड पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। सीरीज के फूल पाठ का मूल भाव स्पष्ट कीजिए, तीन नंबर का है। आपको सीरीज का जो फूल है, ये पाठ का जो लेखक है, इनके नाम आपको बताना है। लेखक का नाम क्या है, जरूर कमेंट सेक्शन में बताएं। ये मैं इसलिए पूछता हूं ताकि मुझे पता चले कि आप वीडियो को ध्यान से देखते हैं और आपकी नॉलेज का भी टेस्ट हो जाता है। ये भक्तिन के चरित्र की कोई चार विशेषताओं का वर्णन करिए, दो नंबर का क्वेश्चन है। प्रश्न चौदह, वितान भाग दो के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न है सिल्वर वेंडिंग कहानी का प्रति जो है प्रतिपाद स्पष्ट कीजिए, तीन नंबर का क्वेश्चन रहेगा ये। सिंधु घाटी क्षेत्र में सर्दियों में वातावरण कैसा होता है, दो नंबर का प्रश्न है। प्रश्न पंद्रह, व्याकरण पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला है यमक अलंकार का लक्षण एवं उदाहरण दीजिए, तीन नंबर का क्वेश्चन है। नेक्स्ट है प्रश्न अव्ययीभाव समास की परिभाषा दीजिए, ये दो नंबर का है। प्रश्न सोलह, नैतिक शिक्षा पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। लोह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल का चारित्रिक वैशिष्ट्य स्पष्ट कीजिए, तीन नंबर का प्रश्न है ये। प्रश्न है पतंजलि के योग सूत्र में किन सद्गुणों का जो है उल्लेख किया गया है, ये आपका दो नंबर का रहेगा। यहाँ तक वीडियो अपनी कंप्लीट हो चुकी है। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। वीडियो के बीच में मैंने आपसे जो है क्वेश्चन पूछे हैं तो उन क्वेश्चनों का आंसर आप मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में बताएं। पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो इस कोने में आपको वेबसाइट का नाम दिख रहा होगा, इस वेबसाइट से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। Thanks for watching.